यह देखे फ्रेंड्स हमने अपना दूसरा पीस भी बिल्कुल सेम पहले पीस जैसा ही बना लिया है एक पीस हम फ्रेंट साइड का बनाएंगे एक पीस बैक साइड का अब हम जो इसको हम फ्रेंट साइड का बनाएंगे इसे हम साइड में रखेंगे और इस पीस को हम अब बैक साइड का बनाएंगे अब इसके ओपर फ्रेंड्स जैसे हमने नीच्चे दीखे अपनी ये पांच लाईने बनाई है आइसे ही यहाँ उपर simple बनाते गोई, ऐसे ही 6 सलाई निकालेंगे, उसके बाद ये 7 सलाई में dots डालेंगे, फिर 6 सलाई निकालेंगे, फिर dots डालेंगे, ऐसे ही बनाते हुए friends हम अपनी ये मुड्डे की लंबाई बनाएंगे, दीखे एक बार मैंने ये डाल दी है, ऐसे ही तो किनाते हुए में अपणी ये चार भार डोटोर डाल लेंगे ये दीखे फ्रेंट्स मेरे पिछ्छे साइड के पीस्की मैंने मुड्डे के लंबाई अपने पूरी कर लिए इसमें मैंने ये पांच डिपी बनाई है जैसे हमने निचे बनाई थी वैसे हमने इसमें भी पां force लाईया सिरफ मैंने यह लाश्ट में निकाली है और हमारा यह बैक पीस बिलकुल बनकर त्यार है यह देखे फ्रेंग्स बैक पीस हमारा बनकर बिलकुल रेडि है यह हमने मोड्डे की गटाई करके भी बना लिया है अब हम अपने front piece में उपर का बनाएंगे मोड़े से उपर का इसलिए हम back piece को side में रखकर अब अपने front piece में बनाएंगे उपर का हम मोड़े की गटाई देखे friends मैंने इसमें कर दी है तीन और दो की अब तीन दो की गटाई करने के बाद friends दुनों तरब से उपर हमारे हैं 70 फं इसमें फ्रेंट्स में button patti बीच में बनाऊंगी इसमें वह वाला गला बनाएंगे हम जो हम button patti वाला बनाते हैं इसके लिए friends मैं 70 फंदों में से 6 फंदे बीच के पट्टि के लिए रखूंगी और बाकी के 32 फंदे इधर 32 फंदे मैं इधर की side रखूंगी और 32 इधर और इस तरीके समय यह 32 फंदे बनाऊंगे यह देखे फ्रेंट्स मैंने 32 फंदे अपने सिध्य बुन लिया है एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस ग्यारा बहारा तेरा चोदा पंदरा और एक यह सोला सोला दूनी 32 अब हमारे जो बटन पत्टी के हम छे फंदे लेंगे को हम अपने इस सलाई में बुनेंगे 32 फंदे इदर के छोड़ देंगे एक दो तीन चार पांच और एक यह छे छे फंदे हम लेगे बटन पत्टी के अपने ले लिये हैं अब इन फंदों को इसी सलाई में छोड़ देंगे और यहीं से इस सलाई को आपसी मोड़ते हुए जो हमारे बटन पत्टी के फंदे हैं इनको हम दोनों साइड से सिधा सिधा बनाएंगे 6 फंदों को सिधी साइड से भी सिधा और उल्टी साइड से भी सिधा एक दो तीन चार पांच उड़े कि यह छे छे फंदे देखिए हमने सिध्दे बना लिये आगे दागा करेंगे अगे के फंदे हम अपने ऐसे उल्टे वाले बना देंगे सारे फंदे अब जैसे हमने पिछले पीस में बनाए हैं इसी तरीके से हम फ्रंट साइड में भी बनाएंगे आगे हमने ना कोई फंदा बढ़ाना है और ना कोई फंदा गटाना है ऐसे हम अपने इन फंदों को ब बनाएंगे दोनों साइड से और बाकी हम सिद्धा उल्टा बनाते हुए अपना बीच में और साथ में सलाई पर यह पैटन भी डानेंगे बिल्कुल सेम इसी त्रीके से हम यह बना लेंगे यह देखी फ्रेंस हमने अपने एक 6 लाईयां निकाल लें है रेड कलर से एक दो तिन, चार, पाँच और एक यह 6 छेज लाइया निकालने के बाद अब हम अपना यह वाड़ा पैटन बनाएंगे इसके लिए फ्रेंड्स अब हमारा यह वाड़ा फंदा यहां बीच में आना चाहिए तो अब हम यहां से सबसे पहले पांच फंदे अपने यह रैड कलर के बना लेंगे चाहिए पांच अब यह वाड़ा फंदा हम अपना वाइड कलर का बनाएंगे यह देखिए यह हमारा बिल्कुल बीच वाड़ा फंदे पर आया है फिर हम पांच फंदे रैड कलर से बनाएंगे फिर दुबारा से एक फंदा वाइड कलर से फिर पांच फंदे रैड कलर से फिर एक फंदा वाइड कलर से फिर पांच फंदे रैड कलर से चाल और यह पांच फिर एक फंदा वाइड कलर का फिर पांच फंदे रेड कलर से पिर एक फंदा हमारा यह वाइड कलर का अब यहां पर हमारे दो फंदे बचे हैं, पट्टी से अलग पट्टी के फंदे छोड़ कर हम इन दो फंदों को रेड कलर का बना देंगे और आगे पट्टी के फंदे हम सारे सिद्धे बनाएंगे इसी तरीके से फ्रेंट्स अब की बार इससे अगली स्लाई में फिर हम छे स्लाई निकालके उसके बाद हमारा यह पैटन यहाँ इसके उपर आएगा फिर उससे अगली बार में यहाँ आएगा इसी तरीके से बनाते है पट्टी के फंदे FRIENDS हमने यह दिखिए रेड गलर से ही बनाएं अब उल्टी साइड से भी हम पट्टी के फंदों को रेड कलर का ही बनाएंगे इस सिद्धा बनाएंगे हम इन छे बंदों को चार पांच और एक ये 6 आके दागा करेंगे पूरी स्लाई हम अपनीया से ये उल्टे वाली बना लेगे पूरी स्लाई आँ हम सितिके से बनाएगे ये देखे हिए फ्रेंड़ह जो मने आपने उपर ये 6 स्लाई है इस स्लाई से आलग हम लाए है अब हम इसकी उल्टी साइड हैं अब हमारा ये पैटन उल्टी साइड से डलेगा सबसे पहले हम आपने ये पट्टी ये फंदों को सिधा बना लेंगे जो तीन चार पांच और एक ये छे दागा आगे करेंगे अब यहां से हमारी इस साइड से आप पांच फंदे हम रेड कलर के बनाएंगे, दो, तीन, चार और एक ये पांच, पहले हमारा यहाँ पर वाइट था, अब हमारा इनके बीच में वाइट फंदा आएगा, अब यहाँ पर हमें एक फंदा अपना वाइट कलर का बनाएंगे, फिर हम पांच फंदे रेड कलर से बन इसी तरीके से हम अपनी ये पूरी सलाई निकाल लेंगे और हमारा पैटन फ्रेंड्स यह ऐसे ही रिपीट होता हुआ जाएगा, अब हमारा यह वाला है जो हमने फर्स टाइम डाला था, इसके बाद हमारा सेकेंड वाला आएगा, फिर हमारा फिस्ट वाला आएगा, ऐसी करते हुए फ्रेंड्स हम अपनी ये मॉड़्े की लंबाई बनाएंगे, पांच लाइने हम ये डोट्सकी बनाएंगे और ये छे-छे सलाईया बीज में निकालते हुए हमने अपना इधर की साइड का ये मोड़ा बना लिया पूरा और इधर से मैंने ये कले की पट्टी बनाई है बिल्कुल मैंने इसमें भी वैसे ही अपनी पांच टीबी डाली है एक, दो, तीन, चार और ये पांच उपर मैंने ये चार सलाईयां निकाली है निचे हमने ये छे-छे सलाईय निकाली छे यहां छे यहां यहां पर भी छे यह और छे उपर सिरफ मैंने ये चार सलाईयां निकाली है अब इन फंदों को हम अपनी इस सलाईय में ऐसे ही बिना बुने उतार लेंगे दागा हमारा इदर है, वाइट दागा मैंने कट कर दिया है, अब इन फंदों को हम बिना बुने ऐसे इस सलाई में उतार लेंगे, सारे फंदों को मैं ऐसे उतार लूँगे, यह देखें मैंने सारे फंदे अपने इस सलाई में बिना बुने ही उतार दिया है, और इदर का मेर जो हमारे देखी यह पहली लाइन है बिल्कुल यह वाली इसमें से हम एक एक फंदा अपना उठा लेंगे एक दो छे में से छे ही फंदे हम यहाँ पर उठाएंगे पट्टी के पांच और एक यह चे क्योंकि यहाँ पर हमारा वाइट दागा था इसलिए यह वाइट दागा एक फंदा हमारा यह वाइट उठेगा टोटल हमने यह चे फंदे अपने उठा लिये हैं अब हम इसको आगे बिल्कुल से में ऐसे ही बनाएंगे जैसे हमने यहाँ से बनाया है यहाँ पर हम दागा अपना जॉइन कर लेंगे कि वाइट दागे में हम यह अपना रेड कलर का दागा लेंगे और यहां से इसको बुनते हुए कि दागे को हम दबा देंगे यहां से देखिए छे फंदे हमने अपने यह पट्टी के बुन लिये हैं अब आगे के सारे फंदे हम अपने ऐसे सिद्धे बुनेंगे यह स्लाइ फ्रेंड्स मैंने पूरी अपनी सिद्धी निकाल ली है अब हम इसकी उल्टी साइड है उल्टी साइड से अब हम पहले अपने फंदे यह उल्टे बनाएंगे जो हमारे ये 32 फंदे हैं इनने अम इस तरीके से उल्टा बनाएंगे ये फंदे मैंने उल्टे बना दिये हैं अब हम दागा पीछा करेंगे और अपने पट्टी के फंदों को यहां पर सिधा बनाएंगे bene will 7 गश्चेफंद्र हमारे फटीखें इस तरी से सीधा बनाकिए जाल है कि यह देखिए फ्रेल्डज़ अब हम यहां पर भी अपनी सेम देखिए फ्रेल्ड्स हम अपनी इधर का पैटर बनाते हूए यह हम सिद्धी सिद्धी बनाएंगे पट्टी के फंदे और अगे हम सिद्धा उल्टा बनाएंगे बिल्कुल सेम हम जैसे हमने यहां से अपना बनाया है इधर से भी हम बिल्कुल सेम ऐसे ही बनाया है यहां पर भी हम ऐसे ही बिल्कुल सेम बिल्कुल जैसे यहां पर बनाया है इधर की साइट से में आप हम ऐसे ही बनाएंगे यह देखे फ्रेंड्स मैंने अपने यह छे सलाइया निकाल ली है एक दो तीन चार पांच औरे की छे अब हम इसमें अपना यह वाणा पैटन बनाएंगे सबसे पहले हम अपने यह जो पट्टी के फंदे हैं पट्टी के पैटन जो है यहाँ पर यह पैटन आएगा सबसे पहले हम तीन फंदे रैड कलर से ही बना लेंगे इस एक फंदे पर हम अपना यह वाइट कलर लगाएंगे इस तरीके से फिर आगे के हम पांच फंदे रैड कलर से बना देंगे अब धागे को हम ऐसे साथ में लेके चलेंगे चार और यह पांच फिर आप यहाँ पर हमारे एक फंदा रैड कलर से बनेगा वाइट कलर से देखिए फंदा हमने अपना वाइड कलर से बना दिया फिर आगे हम दुबारा से पांच फंदे रेड के बनाएंगे फिर एक फंदा वाइड से पांच फंदे रेड से फिर एक फंदा वाइड से यह देखिए फ्रेंड्स इस लाइम में हमने अपना यह पैटर्न डाल लिया ह में C स्टाइडिंग में हमने 33 सिधे बनाए रेट कलर से फिर फंद उडसे फिर 5 ञेड एक उड़ से फिरेंग वाइड एक फिर पर पाउसे बनाते हुआं ने याज़ाया है अब यहां आपर मैंने वैसे बना करक से है उडसर फंदbew मैं यहां से ऐसे अपना है बना दूंगे रेड कलर से इस तरीके से अब हम आगे का पैटर्न बिल्कुल से मैंसे बनाएंगे पांच डिब्बी अपनी इधर डालेंगे एक दो बना दी है इस से अलग हम तीन डिब्बी और बनाते हुगा अपना ये लंबाई पूरी करेंगे इस की मोर्डे की यह देखिए फ्रेंडस हमारा फ्रण्ट का पीस बनकर बिल्कुल त्यार है दोनों तरफ से मैंने अपना ये पीस बना लिया ऐसे बीच में मैंने ये पठ्टी वाला घला बनाया है और दोनों साइड में मॉर्डे की गटाई की आब हम इनकी जौइनिंग करेंगे back piece की और front piece की यह देखे friends हमारा ये back piece है और ये हमारा front piece है बीच में हमारा सिद्धी side है बार की side हमारा उल्टा है दोनों side से अब हम एक दो में मेरी ये फंदे है दो सलाई में यहां से हम पहले फंदे join करेंगे इदर की side से फंदे लेंगे हम दोनों साइड से फ्रेंट्स तेरा तेरा फंदे जोईन करेंगे तेरा फंदे इदर से और तेरा फंदे दूसरे वाली सिलाई से देखे एक फंदा हम पहले वाली सिलाई से लेंगे और एक फंदा पिछे वाली से दो फंदों का एक करेंगे ऐसे हम दुबारा फिर एक एक फंदा लेंगे और दो फंदों का एक करेंगे पहले फंदे को इसके उपर से उतार देंगे ऐसे हम फ्रेंड्स यह तेरा फंदे यहां पर गटाएंगे तीन च्यार ऐसे करते हुए हम अपने ये 13 फंदे बंद करेंगे ये देखे फ्रेंट्स हमने अपने 13 फंदों यहाँ पर बंद कर दिया है 13 इदर से और 13 इदर से दोनों साइड से एक फंदा हमने लेते हुए अब हमारे अगे के fround piece में 24 फंद्स हमारे ये बचे हैं, 24 फंद्स और एक फंद्स हमारा ये है, total हमारे ये 25 फंद्स हो गए हैं, अब हम जो हमारे back side के ये फंद्स हैं, इन सारे फंदों को फ्रेंड्स अपने इस राई में ऐसे ही बिना वुने उतार लेंगे, ऐसे ही उतार लेंगे हम इन फंदों को साथ यह देखे फ्रेंट्स यह सारे फंदे मैंने बैक साइड के इस सलाई में ले लिए है अब हम इधर की साइड का अपना यह मुड़ा जॉइन करेंगे दोनों तरब से वैसे ही जैसे हमने इधर से किया है ऐसे इधर से दोनों सलाई में से के फंदा लेते हुए तेरा फंदे यहाँ पर हम बंद करेंगे दो फंदे लिए दो फंदों का एक किया फिर हमने दो फंदे लिए फिर दो फंदों का एक किया इसी तरीके से हम एक दो तेन चार पाच छे साथ आठ ग्यारा बारा और एक ये तेरा तेरा फंदे फ्रेंड सामने अपने इदर से ये बंद कर दी है अब मेरे इसमें ट्वंटी फाइव ट्वंटी फंदे ये हैं और एक फंदा ये ट्वंटी फंदे और ट्वंटी फाइव इदर और फोटी फंदे मेरे बैग पीस में है ये देखी फ्रेंड्स मेरे दुन्नों तरफ से मोड़े जवाइन हो गए है मेरे अब देखी फ्रेंड्स हम यहां से अपना उपर गला बनाएंगे कोलर वाला गला हम इसमें यह बना रहे हैं यहां से मैंने यह वाइट कलर अपना यहां जवाइन कर लिया रैट दागा मैंने काट दिया है सबसे पहले हम यहां पर पहला फंदा हम अपना ऐसे सिद्धा बनाएंगे और पूरी सलाई हम अपनी ऐसे सिद्धे वाली निकाल लेंगे और ये दागे हम बीच में आसे दबाते हुए इनको आगे लेकर जाएंगे इस तरीके से और ये पूरे फंदे फ्रेंट्स हम ये फंदे भी और अपने ये वाड़े फंदे भी और ये वाड़े फंदे भी पूरी सलाई हम में आसे सिद्धे बनाते हुए ये सलाई हम आपनी क क्किरेंगे ये दीखे फ्रेंट्स ये सारे पनदे मैंने सीधे सीधे बनाते वह वाइ से एक इक हम में कर लिये है अब हम इसकी व्ल्टी शाइड है वarn alter हो विल्टी शाइड से फ्रेंड्स जैसे सिद्धा फिर semua ऑल्ट certificate इसी तरीके से बनाते हो स्लाइए निकाल लें है। यह देखें यह स्ला ही मैंने अपनी पूरी निकाल cigarette लिया एक पंदा सिद्धा और पन्दा बनाते हुए आप इसकी सिधी साइड में एधर से मैंने ये फंदा सिधा बना गर इधर से मेरा ये फंदा बने स cone बनेगा फिर दागा पीछे करेंगे एक सिधा गर ये फंदा पीछे करके फंदा सिधा इस Τरह से बनाते हुए फ्रेंड़स हम अपने ये टोटल 10 सलाईयां बनाएंगे तीसरी सलाई पर मैं हूँ, दो सलाई बना चुकी हूँ, तीसरी पर हूँ, इस से अलग मैं साथ सलाईयां और अपनी इसी तरह से एक फंदा सिद्धा एक फंदा उल्टा बनाते हुए मैं टोटल यहाँ पर दस सलाइयां बनाओंगे यह देखे फ्रेंड्स हमने अपने ये दस सलाइयां निकाल ली हैं एक सिद्धा एक उल्टा फंदा बनाते हुए एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, और एक ये दास दस सलाईया निकालने के बाद फिरेंस अब हम इसमें आगे एक फंदा इदर बढ़ाएंगे, एक फंदा इदर बढ़ाएंगे उसके बाद हम और छटी सलाई में एक एक फंदा दोनों साइड से बढ़ाएंगे सबसे पहले देखिए हम जैसे हमारा ये कि ये उल्टा फंदा है इस उल्टे फंदे को हम यहाँ पर उल्टा बनाएंगे दागा पीछे करेंगे जो हमारे एक सिद्धा फंदा है इसके अंदर से हम एक फंदा अपना ऐसे बना लेंगे फिर आगे का हम पूरी सलाई जिस तरीके से हमारा ये बोडर है उसी तरीके से हम पूरी सलाई अपनी निकाल लेंगे और लाश्ट में एक फंदा हम यहाँ पर बढ़ाएंगे हम यह सलाई निकाल लेंगे यह देखे फ्रेंड्स यह सीलाई मैं अपने पूरी निकाल दी है और लाश्ट मेरी दो फंदे केम्रे solutions और अब हम इस近uls एग फंदे पर अपना YouTube आना करेंगे क्योंकि हमारा ये उल्टा फंदा है दागा पीछे करेंगे इसी फंदे में से एक फंदा हम अपना बना लेंगे लास्ट का फंदा हमारा ये सिदा बनेगा अब हम अपनी उल्टी संदा निकाल लेंगे इसमें जो फंदा जैसा है वैसे ही बुनेंगे देखे पहला फंदा हमा आते हुए अपनी पांच सलाहिया और निकाल लेंगे एसADE 2 साइट Two- satellite और और ये सब थाज़ देगा निकाल देए एक उल्टा एक सिद्दा बनाते हुए और हर चटी सिलाई में हम एक फंदा इधर से बढ़ाएंगे एक फंदा इसे बढ़ाएंगे हर चटी सिलाई में यह देखे फटरंस हम सिद्धी साइड है जो हमने यहाँ पर ये फंदा बढ़ाया था मैंव अपने बोडर के अनुसार कर लेंगे अब देखिए हमारा ये जो पांचवां फंदा है सिद्धा है इसे हम सिद्धा बुनेंगे इसे उल्टा और जो हमने ये फंदा बढ़ाया था इसे हम सिद्धा बुनेंगे फिर जो ये सिद्धा फंदा इसे उल्टा फैले फंदे को ऐसी तरीके से हम जब भी फंदा बनाएंगे तो अपने बोडर के अंशुवार हम इसको बीच में से सिद्धा बनाते हुए जाएंगे ये देखे फ्रेंट्स हमने अपने ये गले की कोलर की लंबाई बना ली है इसकी लंबाई बनाने के लिए फ्रेंट्स मैंने यहां से लेकर एंड तक 42 सलाईया निकाल ली है और 10 सलाईया निकालने के बाद मैंने इसके बाद एक फंदा बढ़ाया और एक फंदा बढ़ाने के और हुए मेरे उपर यह 106 फंदे में ने हीए किया है अब हाम इसकी गटाई करेंगे यानी कि हम यह सारे फंदे अब बंद कर देंगे दीःओं इसी तरीगे से लुग पर से उतार देंगें इसी तरीके से आम है सार्ण्देन मैं अपने बंद कर दी है और लाष्टक मेरे एक फंदा बचा है दागा भी मैंने कट कर दिया है अब इस दागे को हम इसे एक फंदे के अंदर से निकार लेंगे और यह यहां पर बंद करेंगे अब देकि हमारा यह k resurr बन गया है इस तरीके से हमारा यह कोलर आएगा और इसकी शेप देखे फ्रेंट्स ऐसे गई है दोनों तरफ से क्योंकि मैंने फंदे जो बढ़ाए है इससे हमारी थोड़ी तिरिची शेप हो गई है यह देखे फ्रेंट्स हमारा कोलर बनकर बिल्कुल त्यार है और यह इस तरीके से हमारा कोलर बना है अब हम इसकी बाजू बनाएंगे